दोस्तों, देली की वर्ड फेमस बल्ली मरन रेस्टाउन के बारे में कौन नहीं जानता? ये रेस्टाउन ना के सिफ अपने नहारी बलके अपने और भी काफी सारे लजीज आइटम्स के लिए भी फेमस है. पूरे देली के लोग और भी कई अन्य शेहरों के लोग भी खास करके दूर दूर से इनके नहारी का जाइका चखने आते हैं. बताया गया है कि ये रेस्टाउन अपने नहारी में एक्जॉटिक मसालों का प्रयोग करते हैं जिससे की ये एक गजब का जाइका देता है इनके नहारी में. आपको बता दें कि तेली की इस famous restaurant का एक और नया outlet यानि कि बल्ली मरन नहारी के नाम से इनकी दूसरी restaurant की opening हुई है महानगर कोलकता के 17B शम्शूल हुदा रोड में जी हाँ दोस्तों इस restaurant की एक खास बात ये भी है कि यहाँ पर बहुत सारे beef के items लजीज items भी available है और इतना ही नहीं दोस्तों कोलकता के public demand पर इस restaurant की opening की गई है तो अगर आप भी beef खाना पसंद करते हैं तो फिर देडी किस बाती आज ही विजिट करें बल्ली मरन नहारी restaurant को पहले मैं बहुत बहुत शुक्र गुजार हूँ बल्ली मरन नहारी के तरफ से कॉलकता के लोगों के लिए जो उन्होंने इतनी प्यार और महबत दिया और वो हमारे सेक्शन था वो सिफ नो बीफ पे था और बीफ की बहुत जादा रिमान थी और केलकटा में बड़ी भबत मिली है तो इंशालला ताला यहां बीफ की नहारी की बहुत डिमांड है और पीक ताइम जिसको हम बोलते हैं विंटर का टाइम में तो बहुत एकस्पेक्ट कर रहे हम ज्यादा और अभी भी नहारी की डिमांड है यह एक ऐसी शौप है जहां कशन दिश है तो आप हो है सबसुर होता है नहारी नहारी मतलब ह said वाली जिसको कम से कम 7 गंटे बनाने में लगते ह् यह मेरा दोच्ट सस्वारां में यह बताएगा नेहारी खाया है नेहारी बहुती लजीज़ और बहुत ही टेश्टी था और अपना कलकाटा से तो समझनेज़kins था बहुत अच्छा लगा और इसलिकिंध हम लोग फार्सल भी लोकर नेहारी lle AGA जाते हैं कि एक बार आप लोग आईए और जो है रेस्टरेंट का यह एड्रेस पर आईए और एक बार जो है नहारी रोडी खागे देखिए तो मज़ा आ जागा एक सबसे बड़ा बात है कि रेट भी बहुत चीफ है एतना चीफ रेट में और बहुत ही अच्छा नहारी दिल खुश होगी है खाके हम सबसे रिप्रेश करते एक बार आईए एक बार खागे देखिए उन लोग वाटिया बहुत ही अच्छा था और नहारी भी बहुत लजीश था बहुत टेस्टी था और जो नांग रोडी दिया वो भी बहुत डिफ्रेंट था यह लग रहा है यहां कलकत्ते में खाई और दिली का मज़ा लीजिए ऐसा लग रहा है कि हम लोग मतर्भ दिली में हैं कुछ देर के लिए घरा फिलिंग के किमल गव Industry में और यह मज़ा क自 ना लाजवाब नहारी है बहुत दिल खुश हो भाड खाज़ करना हει हो लhol बहुत और यहां पर हम लोग आपके बहुत मज़ा आया और बहुत सारे लोग आए यहां खाएंगे और बहुत इसका मज़ा लेंगे आप लिए और यहां का निहारी खाईए बहुत मज़ा मिलेगा बहुत बहुत सुक्री है उन्होंने यह दिल्ली का मज़ा हम लोगों के लगड़े में दे रहे हैं तो एक बार जो है यहां का नारी खा के जाईए देखे बल्ली मरान अला का शुक्र है और एहसान है असुरब का के दिल्ली में मारूफ है पर यहां अभी पहचान मराना बाकी है कलकत्ता बहुत हुज जगा है और यहां पर बहुत नामी रेस्टोरेंट है तो मेरा मानना है किसी भी चीज़ को स्टेप बाई स्टेप कि लोगों हम हम चाहें तो बहुत जादा मार्केटिंग कर सकते हैं पर मैं चाहता हूं कि लोग खुद से मारकेटिंग जैसे हमने आपने कस्टमर से भी फीड़ बैक लिया तो यह वो मार्केटिंग है अब यह जहाँ जाएँगे और मारकेटिंग करेंगे धसमें डलने वाले इंग्रिडेंट अभी सब इली कही तो आप लगा लगा लगिजें ऐए अंड़ड़ परसेंट तेली इंक्यूं कि अगर डिली का पको टेस्स लेना है तो यहां और तनका यह मुह सरी डिशेज़ हैं मतलब आप दिल्ली की चीज सिफ सोचिए अब हमारे कल से इस्टू शुरू हो रहा है इस्टू शुरू होने वाला है वह इस्टू आपको मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कलकटा पे तो ऐसा इस्टू नहीं मिलेगा तो अभी बली मरान का व्यू कलकटा के लिए यह है कि कलकटा को पहले यह समझा दे कि नारी और पाया लगे मैं आप से बस एक रिक्वेस्ट करूंगा कि यह सेट अप आपके लिए है दिल्ली अब दूर नहीं है दिल्ली आपके करीब आ चुकी है दिल्ली का दिल जो बली मरान है जो नारी का गड़ है उस नारी में सबसे बहतरी नारी सबकी अपनी होती है हर नारी का लग टेस्ट होता है वो नारी आपके यहाँ आ चुकी है इसलिए कलकटा में रहे कि अगर दिल्ली का मज़ा लेना है ता बली मरान जरूर आइए इसके लिए तो आपको यह बोलूँगा कि मैं सब्सक्राइब करेंगे आउनलाइन हम लोग स्वीकिस अमेटर पर अल्री हैं यहां का आउटलेट का एडिशनली एक ब्रांच को आड़ करना है जो प्रॉसर साइटिंग वीक में खतम हो जाएगा उसके बाद बली मरान नहरी का बहुत ज्यादा प्राइसिंग कमर्शली प रोड पर आएंगे 17 नमबर रोड का नमबर है यहां मर्टी है इस ही रोड पे अम्रटी जी उसके बिलकुल बराबर में है बली मराण नहरी और मैं चाहता हूं अगली बड़ी बार जब आए तो यह कहें के ब्ली बारन नहरी के बराबर अम्रटी और मेरी मेरी गुजारिश है कि अगर आपका फोन नंबर कभी पिक नहीं हो किसी विजा से तो वाट्सअप पे आप सीधा एक नंबर मैं अपना देता हूं जो मैं सारी ब्रांचेस देखता हूं यहां का लोकर नंबर है इनकेस अगर आपको रिस्पॉंस नहीं मिलता है तो प्लीज कॉंटेक्ट मी ऑन 7300-300-555